मेधा पाटकर की जीवनी। मेधा पाटकर का जन्म 1 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को मुंबई, महाराष्ट्र में हुआ था। वह एक मध्यम वर्गीय परिवार में पली बढ़ी और सामाजिक न्याय और सक्रियता के प्रति अपने पिता की प्रतिबद्धता से गहराई से प्रभावित थीं। मेधा पाटकर ने मुंबई में Tata Institute of Social Sciences से सामाजिक कार्य में स्नातक की डिग्री पूरी की। 1980 के दशक की शुरुआत में वह NarmadaBachaoAndolan एनबीए में शामिल हो गईं, जो कि नर्मदा नदी पर बड़े बांधों के निर्माण के खिलाफ एक आंदोलन था। मेधा पाटकर ने स्थानीय समुदायों को एकजुट करने और बांध परियोजनाओं के पर्यावरणीय और सामाजिक आर्थिक प्रभाव के बारे में जागरूकता बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। प्रभावित लोगों की दुर्दशा की ओर ध्यान आकर्षित करने के लिए उन्होंने कई भूख हड़तालें की और अहिंसक विरोध प्रदर्शन आयोजित किए। मेधा पाटकर की अथक वकालत के कारण विश्व बैंक ने उन्नीस सौ तिरानवे में सरदार सरोवर बांध परियोजना के लिए अपनी फंडिंग वापस ले ली। उत्पीड़न और धमकियों का सामना करने के बावजूद वह विस्थापित समुदायों और समाज के हाशिए पर रहने वाले वर्गों के अधिकारों के लिए लड़ती रहीं। मेधा पाटकर कई अन्य सामाजिक न्याय आंदोलनों में शामिल रही हैं, जिनमें जबरन बेदखली और भूमि अधिग्रहण के खिलाफ विरोध प्रदर्शन शामिल हैं। उनकी सक्रियता के लिए उन्हें राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता मिली है और उन्हें उन्नीस सौ इक्यानवे में राइट लाइवलीहुड अवार्ड से सम्मानित किया गया, जिसे वैकल्पिक नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। 2014 में मेधा पाटकर ने सामाजिक न्याय और सतत विकास के मुद्दों को उजागर करते हुए एक स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में लोकसभा चुनाव लड़ा। वह विकास पर सरकार की नीतियों की मुखर आलोचक रही हैं और हाशिए पर रहने वाले समुदायों के अधिकारों की वकालत करती रही हैं। मेधा पाटकर जमीनी स्तर के आंदोलनों में सक्रिय रूप से शामिल रहती हैं और उत्पीड़ितों और हाशिए पर पड़े लोगों के अधिकारों के लिए लड़ने के लिए समर्पित हैं। वह सामूहिक कार्रवाई की शक्ति में विश्वास करती हैं और लोगों को सामाजिक परिवर्तन लाने के लिए एक साथ आने के लिए प्रोत्साहित करती हैं। मेधा पाटकर का सामाजिक न्याय के प्रति अटूट दृढ़ संकल्प और प्रतिबद्धता उन्हें दुनिया भर के कार्यकर्ताओं के लिए एक सच्ची प्रेरणा बनाती है।
उन्होंने अपनी यात्रा में कई चुनौतियों और कठिनाइयों का सामना किया है, लेकिन अधिक न्यायपूर्ण और समतापूर्ण समाज के लिए अपनी लड़ाई में कभी पीछे नहीं हटीं। मेधा पाटकर के काम का नीति निर्माण पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा है, जिससे हाशिए पर रहने वाले समुदायों की जरूरतों और अधिकारों पर ध्यान दिया गया है। वह सतत विकास की समर्थक रही हैं और उन्होंने विकासात्मक परियोजनाओं में पर्यावरण संबंधी चिंताओं पर विचार करने के महत्व पर जोर दिया है। सामाजिक सक्रियता के क्षेत्र में मेधा पाटकर के योगदान ने उन्हें दुनिया भर के लोगों से अपार सम्मान और प्रशंसा अर्जित की है। वह भावी पीढ़ियों के लिए एक प्रेरणा के रूप में काम करती हैं, उन्हें अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाने और एक बेहतर दुनिया के लिए लड़ने के लिए प्रेरित करती हैं। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। कृपया हमारे चैनल Gyan Bhandar को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।